हेलो स्टूडेंट्स, मैं anupsir और मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों लोग। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज आप लोग को बताने जा रहे हैं कि इनकम फ्रॉम सैलरी में परक्विजिट्स, ठीक है, इनकम फ्रॉम सैलरी में जो परक्विजिट्स है उसमें एक टॉपिक आता है हम लोग का rent free house, ठीक है। क्या आता है बच्चों लोग? Rent free house. उसमें आज हम लोग जानेंगे कि, कि rent free house का वैल्यू कितना होता है और किस प्रकार से निकाला जाता है। तो चलिए बच्चों लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए बच्चों लोग तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस प्रकार का वीडियो हम अपने चैनल पर हमेशा अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए बच्चों लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो कोई दिक्कत नहीं है अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट रूल, ठीक है, जितना गवर्नमेंट का रूल रहेगा बच्चों लोग उतना rent free house का वैल्यू होगा। लेकिन हम लोग को प्रॉब्लम कहाँ आता है? अदर एम्प्लॉय में। अदर एम्प्लॉय मतलब जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। अब इसमें दो बातें होती है, या तो घर एम्प्लॉयर का है या तो घर रेंट पर लेके कंपनी के द्वारा या तो किसी एम्प्लॉयर के द्वारा एम्प्लॉय को रेंट पे लेके दिया गया है या तो अपना क्वार्टर बनाया है, ठीक है। अगर अपना क्वार्टर है, अपना घर है, तो देखिए बच्चों लोग पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है, इस पर डिपेंड करता है पॉपुलेशन पर। अगर 25 लाख से पॉपुलेशन ज़्यादा है तो 15% सैलरी, अगर 10 लाख से पॉपुलेशन ज़्यादा है लेकिन 25 लाख से कम तो 10% ऑफ सैलरी, अगर 10 लाख के अंदर पॉपुलेशन है तो 7.5% सैलरी होगा, ठीक है। तो अगर घर एम्प्लॉयर का है तो पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है। लेकिन एक चीज़ और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों लोग कि सैलरी इसमें क्या लेंगे। जिस तरह आप लोग को एचआरए में बताए थे सैलरी, उसी तरह इसमें भी सैलरी है, ठीक है। तो इसमें सैलरी बहुत ही सिंपल है, बेसिक सैलरी जितना मन मिलता है। डीएनएस अलाउंस का जब भी बात होगा बच्चों लोग तो हमेशा याद रखिएगा कि इसमें इन पार्ट ऑफ सैलरी रहेगा तभी हम लोग डीए का कहीं यूज करेंगे, किसी बेनिफिट में यूज करेंगे, अन्यथा क्या करेंगे, छोड़ देंगे बच्चों लोग। डीपी हमेशा लेंगे डीआरएनएस पे, डीआरएनएस पे हो गया, बोनस हो गया, कमीशन, इसमें कोई भी कमीशन ले सकते हो, सेल पर हो या ना हो। और ऑल टैक्सेबल अलाउंस, मतलब जितना टैक्सेबल अलाउंस है सब इसमें सैलरी में आएगा। जो ऊपर में आप लोग देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर जहाँ हम आप लोग को दिखा, जो लिखा है ten percent salary, ten percent, seven point five percent, fifteen percent salary. कौन सा सैलरी? सिर्फ बेसिक सैलरी नहीं होता है बच्चों लोग, इसमें rent free house में हम लोग का सैलरी होता है basic salary plus dearness allowance in part of salary रहेगा तो डियरनेस पे, महंगाई वेतन, bonus, commission, all taxable allowance. All taxable allowance बोलने का मतलब है जितना टैक्सेबल होगा, जैसे एचआरए जितना टैक्सेबल होगा, एजुकेशन अलाउंस जितना टैक्सेबल होगा, हॉस्टल अलाउंस जितना टैक्सेबल होगा, सब टैक्सेबल अलाउंस को क्या कर दिया जाएगा बच्चों लोग, जोड़ दिया जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर बात करते हैं सेकेंड नंबर की। अगर रेंट पे लेके दिया तो बहुत सिंपल है, सैलरी का 15% या रेंट पे दोनों में से जो कम होगा बच्चों लोग वो value of rent free house होगा। चलिए एक बात और हम आप लोग को यहाँ क्लियर कर देते हैं, ये जो हम लोग निकाल रहे हैं ना rent free house, ये अनफर्निश हाउस है। अनफर्निश हाउस मतलब इसमें फर्नीचर इंक्लूड नहीं है। अगर फर्नीचर इंक्लूड करना है तो जो भी value of, value of rent free house का अनफर्निश का आएगा उसमें से फर्नीचर का 10% जोड़ देने से उसका वो हो जाता है वैल्यू ऑफ फर्निश हाउस। तो चलिए बच्चों लोग, आप लोग अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसका जब क्वेश्चन बनेगा तो और अच्छे से समझ में आएगा। तो बच्चों लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो।